Test of aptitude. Aptitude हम रुझान को कहते हैं कि किसी भी सब्जेक्ट में, किसी प्रोफेशन में आ, किसी बच्चे का रुझान क्या है। वो मैथमेटिशियन बनना चाहता है, वो साइंटिस्ट बनना चाहता है, वो लॉयर बनना चाहता है, वो डॉक्टर बनना चाहता है, वो इंजीनियर बनना चाहता है, तो उसका एप्टीट्यूड जो है वो क्या है। इंटेलिजेंस तो एक अलहदा चीज़ है, लेकिन एप्टीट्यूड है कि उसकी जो है किस तरफ वो वो जाना चाहता है, उसकी इंटरेस्ट किस तरफ है। तो एप्टीट्यूड को मेजर करने के लिए साइंटिफिकली कुछ टेस्ट बनाए गए हैं। अब ये जो टेस्ट हैं इनकी, जैसे हर टेस्ट की एक क्वालिटी ये है कि उसको वैलिड भी होना चाहिए, उसको रिलायबल भी होना चाहिए। तो तब वो जाके उस चीज़ को, जिस एबिलिटी को या ट्रेट को या एटीट्यूड को आप मेजर करना चाह रहे हैं, वो उसको जाके ठीक तरीके से मेजर करता है। अब दो क्वालिटीज़ जैसे वैलिड होना चाहिए, रिलायबल होना चाहिए। वैलिड का मतलब ये है कि अगर एप्टीट्यूड को मेजर कर करने जा रहे हैं तो फिर एप्टीट्यूड को ही उसको मेजर करना चाहिए, उसको उस पर्सनैलिटी की किसी और ट्रेट को मेजर नहीं करना चाहिए। उसके बाद रिलायबिलिटी ये है कि ये जो टेस्ट है दस साल बाद भी हम यूज़ करेंगे एप्टीट्यूड को मेजर करने के लिए, तो ये एप्टीट्यूड को ही मेजर करेगा, ये आपकी एंजाइटी या आपकी स्ट्रेस को मेजर नहीं करेगा। इसके जो इंडिकेटर्स हैं टेस्ट के, वो आपके उसी एटीट्यूड को मेजर करेंगे जिसके लिए उसको बनाया गया है। जब भी दस साल बाद भी हम उसको रिपीट करेंगे तो ये रिलायबल रिलायबिलिटी है कि कंसिस्टेंसी ऑफ स्कोर्स जो है वो उसकी होनी चाहिए। तो इसमें जैसे Tests of Aptitude हैं, इसमें डिफरेंशियल एप्टीट्यूड टेस्ट है। अब उसके कौन क्या उसके इंडिकेटर्स हैं, क्या उसके पार्ट्स हैं और वो किस चीज़ को एप्टीट्यूड हम कह रहे हैं और एप्टीट्यूड में क्या वाले एलिमेंट्स हैं जिसको ये मेजर करता है। सबसे पहले वर्बल रीजनिंग है। वर्बल रीजनिंग का मतलब ये है कि जैसे we are speaking and we are showing a verbal reasoning. अब बोलने से पहले हम हमेशा कहते हैं सोचना चाहिए और सोचने के बाद तोलना चाहिए। बोलने से पहले आपको थोड़ा सा सोचना चाहिए कि मैं क्या बोलने जा रहा हूँ। तो इसके पीछे भी इंटेलिजेंस काम करती है, इसके पीछे भी आपकी रीजनिंग काम करती है। तो ये टेस्ट जो है पहले आपकी वर्बल रीजनिंग, यानी आपकी रीजनिंग का मतलब है रैशनैलिटी, अक्लमंदी के साथ आप क्या बोल रहे हैं, अक्लमंदी के साथ आप क्या लिख रहे हैं। तो हमेशा आप देखिए जब कोई इंसान बोलता है तो हम उसको अंडरस्टैंड करते हैं कि although he or she is looking very good, लेकिन जब ये बोला है तो इसका पता चला है कि ये तो बिल्कुल ही काम ख़राब है जी, हम तो इसको एक इंटेलिजेंट आदमी या खातून नहीं कह सकते, क्योंकि इसके बोलने से हमें पता चला कि इसके पास तो नॉलेज ही नहीं है और इसको बोलने का जो है तरीका भी नहीं आता और इसकी जो बोलने का स्टाइल है वो भी ठीक नहीं है, मॉडेस्ट नहीं है। और ये सारी चीज़ें जब इंसान बोलता है तो फिर वो एक्सपोज हो जाता है। तो वर्बल रीजनिंग इसमें देखते हैं जी एप्टीट्यूड में। न्यूमेरिकल एबिलिटी है, numerical how to quantitatively you are solving questions. और उसके बाद एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग है, किसी की चीज़ के बारे में आप किस तरह एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग जो है उसका मुजाहरा करते हैं, ओवरऑल आप किस तरह कंक्लूड चीज़ को कर सकते हैं या एक कॉन्सेप्ट को किस तरह अंडरस्टैंड करते हैं आप।
मिसाल के तौर पे एप्टीट्यूड टेस्ट अगर हम देख रहे हैं कि जिस बच्चे का टेस्ट एप्टीट्यूड जो मैथमेटिक्स में है या नहीं है, तो मैथमेटिक्स में ये सारी चीज़ें देख रहे हैं कि इसका एप्टीट्यूड जो है वो किसी प्रोफेशन की तरफ अगर हम देख रहे हैं तो उस प्रोफेशन के साथ जो ये चीज़ें हैं, क्या ये उनमें अच्छा स्कोर कर रहा है, तो फिर हम कह सकते हैं कि जी एप्टीट्यूड स्किल जो है ये टेस्ट जो है इस प्रोफेशन के लिए, इस सब्जेक्ट के लिए इसके स्कोर्स हाई हैं, इसलिए आप इसको इस प्रोफेशन या इस सब्जेक्ट के लिए मुनासिब समझते हैं। फिर उसके बाद स्पेस रिलेशंस हैं, ये भी एक उसकी टर्म है जिसमें हम मुख्तलिफ़ किस्म की जो उसके इंडिकेटर्स हैं या क्वेश्चंस हैं तो उसमें हम देखते हैं कि इसकी इंटेलिजेंस किस तरह से वर्क करती है। मैकेनिकल रीजनिंग भी एक होती है, एक टेक्निकल रीजनिंग भी होती है। तो मैकेनिकली आप चीज़ों को किस तरह देखते हैं, जैसे एक प्रोडक्ट है तो अब उसकी हम देखते हैं, कुछ लोग उसकी ज़ाहरी खूबसूरती को देखते हैं, कुछ लोग उसकी वर्किंग को देखते हैं, कुछ लोग उसकी ड्यूरेबिलिटी को देखते हैं, ये पायदार है इसलिए इसको ख़रीदना चाहिए। कोई कहता है जी नहीं ये तो खूबसूरत बड़ा लग रहा है, इसको देखना है, ख़रीद लेना चाहिए, चाहे ये जल्दी ख़राब हो जाए हमें इससे गर्ज़ नहीं है, बस इसको खूबसूरत नज़र आना चाहिए। तो आप अपनी मैकेनिकल रीजनिंग जो है किस तरह से उसको काम में ला के किसी चीज़ का सिलेक्शन करेंगे या किसी प्रोफेशन का सिलेक्शन करेंगे या किसी सब्जेक्ट का, ये आपको सब्जेक्ट फ्यूचर में किस तरह से रिटर्न करेगा, किस तरह से आपका फ्यूचर जो है वो इसके साथ जो है वो फ्लरिश करेगा और आपका इंटरेस्ट इसमें कितना आएगा। उसके बाद लैंग्वेज यूजेज है, क्लरिकल स्पीड एंड एक्यूरेसी है कि आप जैसे इसमें ये कहना ये चाह रहा है कि बाज़ औक़ात हम कहते हैं कि इंटेलिजेंस के कम और ज़्यादा होने से भी इंसान प्रोफेशंस का सिलेक्शन करते हैं। डॉक्टर इंजीनियर जो है ठीक है, उनको इंटेलिजेंस तो चाहिए है, लेकिन हार्ड वर्किंग भी उनको बहुत ज़्यादा चाहिए। तो इसलिए ये सारी चीज़ें जो एप्टीट्यूड टेस्ट है ये इंसान का रुझान देखता है कि उसकी इन इन सारे एरियाज़ में क्या स्कोरिंग आई है, उस स्कोरिंग का जो टोटल बनता है उसके बाद हम किसी भी शख्स को किसी प्रोफेशन या सब्जेक्ट के लिए उसको हम गाइड कर सकते हैं।